कल अपनों ने थर्टीन नंबर क्वेश्चन तक कर लिए थे, आज फोर्टीन नंबर करते हैं। देखो फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है बच्चों हमारे पास, integration हमें सोल्व करना है किसका, Zero to two pi cos की पावर है फाइव एक्स है क्या, डी एक्स।
ज़ीरो से to pi.
देखो बच्चों फोर्टीन नंबर क्वेश्चन जो है हमारे पास है zero to two pi cos की power five x d x. इसमें पी सिक्स प्रॉपर्टी लगाएंगे। पी सिक्स प्रॉपर्टी कहती क्या है, पहले इस बात को समझो। पी सिक्स प्रॉपर्टी कहती है अगर zero to two a limit है, जैसे जीरो टू टू पाई है वो, अगर ये जो फंक्शन दे रखा है, अगर इसमें अपने टू ए माइनस एक्स रखें, two a minus x, x की जगह अपने क्या रख दें टू ए माइनस एक्स, यानी ये जो लिमिट दे रखी है ये अपने पुट कर दें इसके अंदर, माइनस एक्स भी लिख दें साथ में। जैसे टू पाई माइनस एक्स रखूँ, लेकिन टू पाई माइनस एक्स रखने पर कोई फ़र्क ना पड़े, इसमें टू पाई माइनस एक्स रखने पर कोई फ़र्क ना पड़े, तो आप क्या कर सकते हो उस कंडीशन में, आप क्या कर सकते हो, जो लिमिट जीरो से टू ए है उसको जीरो से ए कर दो और फंक्शन को क्या कर दो, डबल कर दो। इस बात को ऐसे समझो, जैसे ये जो लिमिट है जीरो टू टू पाई है, अगर मैं इस कोस की पावर फाइव एक्स को चेक करूं, किस पे, कोस की power five two pi minus x पे, ये देखो टू ए माइनस एक्स पे चेक कर रहा हूँ, ठीक है। टू पाई माइनस एक्स कौन से क्वाड्रेंट में आ रहा है बताओ, फोर्थ में आ रहा है, फोर्थ में टू पाई माइनस एक्स है, ये पाई और ये two pi, two pi minus x fourth में है, फोर्थ में कोस चेंज नहीं होता, चेंज भी नहीं होता और इसका निशान भी वही रहता है, तो ये कोस की पावर फाइव एक्स क्या रहेगा, कोस की पावर फाइव एक्स ही रहेगा। यानी ये जो हमारा फंक्शन था उसमें कोई चेंज नहीं हुआ, नहीं हुआ ना, फंक्शन में कोई चेंज नहीं हुआ, इसलिए वो क्या कहता है, ये जीरो टू टू पाई है ना, इसको आप ऐसे लिख सकते हो, मान डबल कर दो, जीरो से पाई लिख दो और कोस की power five x d x लिख दो ओनली, ठीक है। इसे मैंने इक्वेशन वन दे दी। अब इसको सोल्व करने के लिए, इसका integration करने के लिए मैं p4 property भी यूज़ कर लूँगा इसके अंदर। p4 property कहती है कि ज़ीरो से ए हो तो आप क्या लिख सकते हो, ज़ीरो से ए माइनस एक्स यानी पाई माइनस एक्स, क्या लिख सकते हो, f a minus x d x लिख सकते हैं ना। कल हमने एक प्रॉपर्टी सीखी थी या दो दिनों से कर ही रहे हैं, integration अगर zero to a f x हो तो हम उसे क्या लिख सकते हैं, zero to a f a minus x d x लिख सकते हैं ना, p4 property. तो ये देखो इस एक्स की जगह लिख दिया मैंने pi minus x d x, pi minus x d x करने की कंडीशन में अब बताओ ये कौन से क्वाड्रेंट में जा रहा है, पाई माइनस एक्स। अब ये सेकंड में जा रहा है तो बाहर वाला दो एज it is, second में कोस कैसा होता है, माइनस का, तो इसका क्या आ जाएगा, माइनस बाहर आ जाएगा, कोस की पावर फाइव एक्स और ये डी एक्स, इसे मैंने दे दी इक्वेशन नंबर टू। ठीक है, अब इक्वेशन वन और टू को मैं प्लस कर रहा हूँ, equation one plus equation two, I plus I क्या हो गया, to आई हो गया।
Two
ये टू क्या आएगा, ये टू मैंने बताया था कॉमन आ गया, और zero to pi cos five x minus zero to pi cos five x, ठीक है, ये प्लस का ये माइनस का ये कट गया, दो से दो कट गया, आई बराबर आ गया जीरो। चेक करो आंसर जीरो है क्या इसका। अच्छा ये जो फंक्शन है ना, इसके अंदर x की जगह टू पाई माइनस एक्स रख। पी सिक्स प्रॉपर्टी कहती है जीरो से दो ए कोई फंक्शन है तो इसमें एक बार चेक करके देख लो उसको, x की जगह टू ए माइनस एक्स रख के देख लो, तो टू पाई माइनस एक्स रखा तो ये फोर्थ में गया, फोर्थ में गया तो चेंज नहीं हुआ। <clears throat> समझ गए बात को? क्वेश्चन नंबर है बच्चों अपने पास <clears throat> फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पढ़ो सभी। Integration equal zero to pi by two, question पढ़ा fifteen number, zero to pi by two
sine
sine x minus cos x d x divide में क्या है वन प्लस, क्वेश्चन पढ़ ले अब, साइन एक्स कोस एक्स।
sir sine x two
देखो बच्चों जैसे sine x minus cos x है तो दिमाग लगाओ, अगर इसमें पी फोर लगी तो cos x minus sine x बन जाएगा ना, साइन कोस बनेगा, कोस साइन बन जाएगा, और दोनों को जोड़ देंगे तो ये ऊपर वाले कट जाएंगे, जीरो हो जाएगा तो आंसर जीरो आ जाएगा। कैसे देखो, equation one p four property लगाई मैंने, integration zero to pi by two, x की जगह क्या लिख दूंगा, pi by two minus x
by two
minus cos pi by two minus x d x one plus sine pi by two minus x cos pi by two minus x integration equal zero to pi by two sine ninety minus theta cos theta, ये हो जाएगा sine theta
Yes. Sin x.
one plus cos x sine x. ठीक है, हाँ बोल। इक्वेशन नंबर टू, अब अगर हम इक्वेशन वन और टू को ऐड कर दें, वन और टू को ऐड कर दें, आई प्लस आई ये हो गया बच्चों two i, zero to pi by two. अब ध्यान से देखना, दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, one plus sine x cos x, one plus cos x sine x एक ही बात है क्योंकि मल्टीप्लाई में है, तो one plus sine x cos x लिख दिया मैंने।
yes sir yes sir
बच्चों ऊपर तो है sine x minus cos x, और नीचे है कोस एक्स माइनस में sine x,
Yes.
minus sine x plus sine x minus cos x plus cos x, cut के सारे जीरो बन गया।
Yes sir.
तो बच्चों ये जीरो आ गया तो आई बराबर आ गया zero by two zero, integration कितना आ गया बच्चों जीरो।
वो नीचे तो रह गया वन प्लस साइन cos है।
वो बच्चे जीरो अपॉन में समथिंग है ना, जीरो हो जाएगा। तुमने रिवीजन विवीजन स्टार्ट कर दी क्या रे, या ऐसे ही आते हो ऐसे ही चले जाते हो घर पे? घर पे पढ़ते पढ़ते हो मेरे को तो लगता नहीं,
वो करी थी सर जो तो आपने अभी तक तो नहीं
बस उसके बाद कुछ नहीं पढ़ा करो, ऐसे नहीं चलेगा। और फिजिक्स केमिस्ट्री कुछ भी कर रहे हो या नहीं करते?
फेस करना
तू रे
कर ही रहा हूँ
तू सच बता, हंसने की बात नहीं है, टाइम नहीं है अब, कहीं तू सोच ले कि अलग से कुछ होगा। तू पढ़ता है फिजिक्स केमिस्ट्री घर पे?
थोड़ा थोड़ा।
मैं केमिस्ट्री का प्रैक्टिकल कराता था कई बार।
सबसे पहले आपने टीचिंग
सबसे पहले तो मैंने घर से स्टार्ट किया था
और
2007 में ही कर दिया था वैसे तो स्टार्ट, पर मान ले ऑफिशियली मान ले 2011 में। Zero to pi by two log sine x क्या था, क्या आंसर था उसका, याद है?
मेरे को याद है minus five by two log two.
log two Minus के पाई बाई टू log two, ये आंसर था बच्चों उसका। तो अभी अपने इस क्वेश्चन में बात करते हैं, लिमिट क्या है zero to pi log one plus cos x d x, ठीक है।
Yes sir. One plus.
इक्वेशन दे दी बच्चों इसे, p4 property अप्लाई कर रहा हूँ, integration equal zero to pi log one plus cos pi minus x d x. Cos pi minus x क्या होता है, पाई माइनस एक्स क्या होगा, कहाँ जाएगा, सेकंड में जाएगा, और क्या चेंज होगा साइन में?
सेकंड नो
नहीं होगा। क्यों नहीं होगा बता?
प्लस
ये जो पाई है ना इसको देखना होता है, अगर यहाँ पे 90 का समगुणज हो तो चेंज कभी नहीं होता, 90 का विषम गुणज हो तो चेंज होता है। जैसे देखो ये पाई कितना होता है, 180 डिग्री होता है ना, 180 क्या होता है, 90 का समगुणज है विषम गुणज है, इवन मल्टीपल है ओड मल्टीपल है, इवन है। 180 क्या होता है, 90 इंटू दो होता है।
हम्म।
जब भी 2 4 6 ऐसा बनेगा ना तब ये फंक्शन है ना दूसरे फंक्शन में चेंज नहीं होगा। जैसे ये होता है 270 माइनस एक्स, 270 क्या होता है, 90 इंटू तीन होता है, तो उस कंडीशन में ये को साइन में चेंज हो जाता,
Yes.
अब नहीं।
ठीक है। अब समझ गए? तो बच्चों ये इक्वेशन नंबर 2 होगी, दोनों को जोड़ो, equation 1 plus equation 2, I plus I क्या हो गया two I, zero to pi लिमिट दोनों पे सेम है, एक बार लिख ली, दोनों फंक्शन लिख रहा हूँ एक बार। Log one plus cos x d x, sorry, plus log one minus cos x, ये डी एक्स लगा दिया। Zero to pi log m plus log n, log m into n, plus में जब होता है तो इंटू होते हैं। अब बच्चों अगर तुम्हें पता चल रहा है तो आइडेंटिटी लग रही है a plus b a minus b की।
Yes sir.
जो जो आइडेंटिटी मैं बोलता हूँ ना वो सारी की सारी इधर लिखनी होती है ब्रैकेट में।
One minus.
जैसे मैंने बोला log m plus log n log m into n, तो ब्रैकेट में लिखोगे। ये a plus b a minus b, तो ये भी लिखनी होगी। तो log one minus one minus cos square x क्या हो जाएगा,
साइन
साइन स्क्वायर एक्स। ये हो गया बच्चों sine square x d x. अब लॉग की प्रॉपर्टी पता है क्या होती है? लॉग की प्रॉपर्टी है कि ये जो पावर है ना ये आगे आ जाती है। लॉग एम की पावर एन होता है बच्चों एन लॉग एम, ये जो पावर है ना आगे आ जाती है। गेट बंद करे क्या देख, ये भी बंद करे, कुंडा लगाया। दो से दो कट गया, integration क्या आ गया zero to pi log sine x. तो अब आपको मैंने जो फॉर्मूला बताया और इसके अंदर क्या फर्क रह गया लिमिट का, उसमें लिमिट थी जीरो से पाई बाई टू थी, है ना, जीरो से पाई बाई टू थी, इसमें क्या है जीरो से पाई। इस पाई को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ, दो into pi by two, two into pi by two लिख सकता हूँ।
Yes.
दो से दो कट गया, बनेगा तो पाई।
Yes sir.
अब कौन सी प्रॉपर्टी थी जिसके अंदर दो आगे आ जाता था,
वो पी फाइव पी सिक्स
वो प्रॉपर्टी आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, ठीक है क्या। तो zero to pi by two log sine x d x, तो integration equal zero to pi by two log sine x d x कल अपनों ने किया था, क्या आंसर था इसका, माइनस के pi by two log two, two से टू कट गया, integration क्या आ गया बच्चों, माइनस के पाई लॉग टू। हाँ ये बहुत अच्छी बात बताई है तूने कि अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है तो यहाँ से है ना, यहाँ से ये जो मैंने स्टार वाली इक्वेशन बनाई है, यहाँ से आपको पूरा का पूरा वही करके आना पड़ेगा जो कल सिखाया है, तब पाँच नंबर मिलेंगे इसके अंदर तुमको। समझ गए बात को? आंसर चेक करिए, ये क्या माइनस के पाई लॉग टू, इसे नोट कर लो। लेकिन ये बात याद रखना अगर पेपर में आता है, पेपर से पहले तो तुम्हारे साथ बहुत कुछ हादसे होंगे, टेंशन मत लो, वेट कम कर हो जाएगा तुम्हारा, देखना तेरे थोड़े ज़्यादा पड़ जाएंगे। और
ठीक है।
कहाँ पहुँच गया? वही है क्या जहाँ सुबह छोड़ा था? ये तरक्की नहीं करता, इसको कनाडा भेजेंगे सीधा।
कल छुट्टी है कल
सिंपल है, इसमें पी फोर लगाओ, cos pi minus x minus cos x हो गया, दोनों को जोड़ दो, log m plus log n, log m into n हो गया, a plus b a minus b की आइडेंटिटी लगेगी, one minus cos square x sine square x होता है, दो आगे आ जाता है, ठीक है, और जीरो से पाई हो गया, लेकिन हमें तो जीरो से पाई बाई टू चाहिए, इसलिए इस पाई को दो इंटू पाई बाई टू लिख के दो आगे ले आए, प्रॉपर्टी है ये।
सर।
Zero to pi by two log sine x की वैल्यू रख दी, माइनस के pi by two log two, दो से दो कट गया। अगर ज़्यादा नंबरों के अंदर आता है तो आपको ये अलग से प्रूफ करना पड़ेगा I one मान के।
सर वो पाई फाइव है ना? क्या सिक्स?
लॉग एम की power n, n log m, zero to pi,
ये जो टू आ गया था तो पाई सिक्स नहीं है, क्या टू फाइव नहीं है? वो टू आगे आ गया ना,
ये टू आगे आ गया,
पाई सिक्स नहीं होता है।
पाई सिक्स क्या
अच्छा ठीक ठीक, लॉग की
लॉग की प्रॉपर्टी है, integration equal zero to a root x divide में
root x upon root x plus root a minus
a minus x d x.
d x.
Equation one p four property बच्चों, integration equal zero to a x की जगह ए माइनस एक्स, इस एक्स की जगह ए माइनस एक्स प्लस इस एक्स की जगह जब ए माइनस एक्स रखूँगा बच्चों तो ये देखो ये माइनस का ए कट गया, ये माइनस माइनस प्लस का एक्स बन जाएगा, root a minus x d x root a minus x plus में root x. Equation number two. अब अगर आप ध्यान से देखो इक्वेशन वन और टू को मैं प्लस करूं, equation one plus equation two, तो आई और आई टू आई हो गया बच्चों इधर वाली साइड, और जीरो टू ए दोनों का डिनोमिनेटर सेम है अगर आप ध्यान से देखो तो, आगे पीछे जरूर है लेकिन है सेम, इसे बोलते हैं एलसीएम। तो ऊपर इधर रूट एक्स आ गया और इधर क्या आ गया root a minus x d x, क्या ये दोनों सेम है ऊपर नीचे कट गए, तो टू आई आ गया बच्चों zero to a one d x, और वन का होता है बच्चों एक्स जीरो टू ए, तो टू आई बराबर आ गया बच्चों ए और integration आ गया ए बाई टू। एक्सीलेंट बच्चों की अलग ही निशानियाँ होती है, बाल बिखरे से होते हैं उनके, पैंट का साइज समझ नहीं आता, पैंट है कैपरी है या वो क्या, पैंट पैंट खुद क्या चाहती है कि वो रहना चाहती है इसी स्थिति के अंदर।
पेंट है या पेंट है? हैं? ऋतिक रोशन? जींस है?
जीनस।
जिनस।
जीनस।
हाँ जी, देखो। ये हो गया नोट। ये क्वेश्चन बच्चों हमने पहले भी किया है मॉडुलस वाला। कैसे करते थे? जो आपको लिमिट दी है, उसको एक नंबर लाइन पे लिख लो। लिख लिया? ज़ीरो टू फोर फिर ये जो फ़ंक्शन है, इसको ज़ीरो के बराबर रख एक्स की वैल्यू निकालो। एक्स माइनस वन को ज़ीरो के बराबर रखा। एक तो ये ज़ीरो से चार के बीच में एक यहाँ आ गया। तो बच्चों, अब ये लिमिट स्प्लिट होगी कैसे? ज़ीरो से एक तक और फिर एक से चार तक। अब आपको दिमाग लगाना है कि ज़ीरो से एक के बीच में ये फ़ंक्शन कैसा बिहेव करेगा? पॉजिटिव बिहेव करेगा या नेगेटिव?
दोबारा दिखाना
ज़ीरो से चार, ज़ीरो से चार, ठीक है? और इसको ज़ीरो के बराबर रखेगा तो एक्स एक नहीं आएगा तो वो एक ज़ीरो और चार के बीच में आएगा, ठीक है? ठीक है? ज़ीरो से एक, ज़ीरो से एक और एक से चार, एक से चार। अब देखो, x माइनस वन जो है ज़ीरो से एक के बीच में नेगेटिव बिहेव करेगा ना? समझ आई बात या नहीं समझ आई? ज़ीरो से एक के बीच का कोई मान रख इसके अंदर, आधा आधा माइनस एक नेगेटिव आ रहा है ना, इसका मतलब ये नेगेटिव बिहेव कर रहा है, ऐसे लिखे थे माइनस का x minus one d x, और एक से चार के बीच में ये पॉजिटिव ही आएगा, एक पॉइंट एक माइनस वन पॉइंट एक पॉजिटिव आ रहा है ना, यानी उसमें ये पॉजिटिव बिहेव करेगा। पॉजिटिव बिहेव का मतलब ये नहीं है कि तुम इस माइनस को प्लस लिख दो, इस फंक्शन की वैल्यू, पूरे फंक्शन की वैल्यू नेगेटिव है और पूरे फंक्शन की वैल्यू पॉजिटिव है, ऐसे बात हो रही है, ठीक है। अब सिंपल है,
इधर में एक्स का मान एक भी रख सकते हैं ना।
एक नहीं रखना ना ज़ीरो से एक के बीच में, बीच में, हाँ जी, एक पे तो ज़ीरो ही हो जाएगा और ज़ीरो न्यूट्रल होता है, उसका कोई निशान नहीं होता।
बीच में रखना है।
अब integration कर, x का एक्स स्क्वायर बटे में दो, लिमिट क्या है ज़ीरो से एक, और ये जो माइनस है ना ये रहा, इस एक का क्या हो जाएगा समाकलन x, और लिमिट क्या है ज़ीरो से एक, ज़ीरो से एक, ये बंद कर दिया मैंने। अब इस x का एक्स स्क्वायर बटे में दो, लिमिट क्या है एक से चार, माइनस एक का हो गया x, ज़ीरो से चार, सॉरी एक से चार। अब लिमिट रखेंगे माइनस, पहले अपर लिमिट एक रखूँगा बच्चों, एक का स्क्वायर एक, तो क्या बन गया एक बटे दो, जीरो रखूँगा तो जीरो माइनस एक रखूँगा तो बच्चों एक माइनस जीरो, ठीक है।
एक्स माइनस एक का।
एक्स की जगह एक आएगा बच्चे, दोबारा एक्स थोड़ी लेके आना है, लिमिट पुट कर रहे हैं ना, अब एक्स खत्म हो जाएगा सारा।
रखना है।
चार पुट करूँगा तो चार का स्क्वायर सोलह, सोलह बटे दो आठ, फिर एक रखूँगा तो एक बटे दो, एक का स्क्वायर एक होता है ना, इधर चार रखा फिर माइनस एक रख दिया। कैलकुलेशन एक बटे दो माइनस एक, एक में से जीरो गया एक, और दो आठे सोलह में से एक गया पंद्रह बटे दो, चार में से एक गया तीन, आधे में से एक गया माइनस का आधा, बाहर माइनस है तो प्लस का हाफ, पंद्रह बटे दो माइनस तीन, तो ये देखो दो तीन छः, पंद्रह में से छः गए नौ बटे दो, एक बटे दो प्लस नौ बटे दो, दस बटे दो, दस बटे दो अर्थात पाँच। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन में बच्चों हमें शो क्या करना है, शो करना है बच्चों, शो यानी प्रूव है एक तरीके से, शो तो करना है zero to a f x g x d x किसके इक्वल होता है, two multiply zero to a f x d x के। और गिवन क्या है, गिवन है बच्चों हमें, एक तो है कि एफ एक्स जो है वो किसके इक्वल है, एफ ए माइनस एक्स के इक्वल है, और दूसरी बात है कि जी एक्स प्लस में जी ए माइनस एक्स किसके इक्वल है बच्चों, फोर के इक्वल है। ये दो चीज़ गिवन है और हमें वो प्रूफ करना है, वो आपके सामने है ही। तो देखो बच्चों प्रूफ, ये जो प्रूफ है ये जो है ना, इसको मैं आई मान लेता हूँ, और ये जो लेफ्ट हैंड साइड लेके चल रहा हूँ ये प्रूफ कर दूंगा, zero to a f x g x d x, ये गिवन है, ठीक है, ये एक तरीके से गिवन है ना, इसको इसके इक्वल प्रूफ करना तो ये लेके चले। अब मैंने इसमें पी फोर लगाई तो integration equal zero to a f x की जगह a minus x, g x की जगह भी a minus x d x, integration equal zero to a f a minus x किसके इक्वल गिवन है, ये देखो इक्वेशन वन में एफ ए माइनस एक्स तो एफ एक्स के इक्वल गिवन है, और जी ए माइनस एक्स किसके इक्वल है, g a minus x, g a minus x की जगह बच्चों अपने लिख सकते हैं,
Four minus three four minus zero
रुक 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 कुछ और कर देते हैं, इसको मैं इक्वेशन नंबर टू दे देता हूँ, ये g a minus x as it is ही लिख लिया, इक्वेशन नंबर थ्री। अब इक्वेशन टू और थ्री को प्लस कर देते हैं, equation two plus equation three, तो बच्चों क्या बन गया, I plus I two I, ठीक है, लिमिट दोनों पे सेम है, लिख देता हूँ एक बार, जीरो टू ए, ऊपर वाला तो है f x g x d x, फिर है zero to a f x g a minus x d x. तो two I equal limit same है बच्चों और एफ एक्स कॉमन आ रहा है, आ रहा है, क्या रह गया जी एक्स और इधर क्या रह गया g a minus x and d x. Two I equal zero to a, ठीक है, f x g x plus g a minus x की वैल्यू है तुम्हारे पास ये रही, ठीक है, ये वैल्यू पुट कर दी बच्चों फोर और ये डी एक्स, दो से चार काट दिया बच्चे दो पे, तो integration क्या आ गया दो, जीरो से a f x d x, और integration था क्या हमारे पास ये zero to a f x g x d x equal to zero to a f x d x. क्या यही प्रूफ करना था? ये देखो बच्चों zero to a f x g x d x to zero to a f x d x, तो ये प्रूफ हो गया, हैंस प्रूफ्ड। एक बार फिर से ये रहा क्वेश्चन, क्वेश्चन लेके चलो, पी फोर लगाओ, एफ ए माइनस एक्स की वैल्यू पुट कर दो एफ एक्स, फिर क्या करो दोनों इक्वेशन को प्लस कर लो, फिर एफ एक्स क्या आ जाएगा बच्चों दोनों में common g x plus g a minus x आ जाएगा, उसकी वैल्यू चार रख देंगे, ये चार रख दी, दो से चार काट दिया और हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, नोट करो। चलिए देखो ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, इधर देख ले, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है अपने पास, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पे आ चुके हैं। लिमिट अगर तुमको दिख रही है तो माइनस ए से ए है, एक्स की क्यूब पे अलग अप्लाई कर दिया बच्चों, plus minus pi by two से pi by two, x cos x पे अलग अप्लाई कर दिया, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, टेन की पावर फाइव एक्स पे अलग अप्लाई कर, माइनस पाई बाई टू से प्लस का pi by two, one constant है सिर्फ डी एक्स रह गया। अब ध्यान से देखो, एक्स की क्यूब क्या है, एक विषम फलन है, ओड फंक्शन है क्या,
Yes sir. Yes
Yes sir.
X की जगह माइनस एक्स रखेगा तो माइनस बाहर आ जाएगा। एक्स कोस एक्स क्या एक विषम फलन है, ध्यान से देखो, एक्स की जगह माइनस एक्स रखेगा तो कोस पे फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन इस पे तो पड़ जाएगा, यानी एक माइनस तो आ ही गया, यानी ये भी कैसा फंक्शन है, ओड फंक्शन।
yes sir.
टेन के अंदर एक्स की जगह माइनस एक्स रखते हैं तो माइनस बाहर आता है, और टेन थीटा भी क्या होता है, ओड फंक्शन। तो पी सेवन प्रॉपर्टी कहती है कि इन तीनों का तो क्या हो जाएगा integration,
Four zero.
Zero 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 रह गया सिर्फ ये, सिर्फ ये रह गया। डी एक्स का क्या होता है एक्स, और लिमिट पुट कर दी बच्चों माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, तो integration क्या बन गया, पहले अपर लिमिट पुट कर दी पाई बाई टू, फिर माइनस लोअर लिमिट पुट करूंगा तो ये minus minus plus pi by two, pi by two क्या हो गया, पाई हो गया।
सही।
Sir.
तभी बोला मैंने।
ऐसे एक लड़का हुआ करता था, ठीक है,
छपड़ा वाला बता।
तो सारों का जैसे मर्जी मान ले, तुम उस एज के अंदर हो जब हर बात पे हंसी आती है, चलो मान लो। तो क्वेश्चन चल रहा था सेम यही क्लास के अंदर,
क्वेश्चन यही।
p4 property 2007 की बात है। तो सर ने कहा कि ये आएगा ही आएगा, आता ही है तब से आ रहा है, अब भी आता है, हमेशा ही आएगा।
हम्म।
तो सर ने कहा कि ये क्वेश्चन आएगा, अच्छी तरीके से याद कर लो, रट लो जो भी है। वो कहता पाँच तो पक्के हैं। फिर फाइनल पेपर हुआ, रिजल्ट आए, उसके पाँच ही नंबर आए। फिर वो साइंस में था, फिर वो आर्ट्स में चला गया, है कॉमर्स में गया, फिर कॉमर्स से फिर आर्ट्स में चला गया।
सच्ची बात कर दिया भाई।
सच्ची बस नाम नहीं बता सकते।
कौन था?
p4 property लगा दी, zero to pi by two log, अब डायरेक्ट लिख रहा हूँ थोड़ा सा स्टेप, चार प्लस साइन एक्स क्या बन जाएगा पी फोर लगने के बाद, कोस एक्स, और ये कोस एक्स क्या बन जाएगा बच्चों, साइन एक्स, ठीक है। इक्वेशन नंबर टू, दोनों इक्वेशन को प्लस कर दो, equation one plus equation two, I plus I क्या बन गया बच्चों, two I,
two
zero to pi by two, log की प्रॉपर्टी लगा रहा हूँ, लॉग एम प्लस कर रहा हूँ ना, log n, log m plus log n, log m into N, ध्यान से देख लेना। चार प्लस तीन साइन एक्स अपॉन में चार प्लस तीन कोस एक्स, चार प्लस तीन कोस एक्स अपॉन में चार प्लस तीन साइन एक्स डी एक्स, चार प्लस तीन कोस एक्स, चार प्लस तीन कोस एक्स, ये साइन एक्स से साइन एक्स कट गया, एक रह गया।
दो बार
लॉग वन की वैल्यू बताओ कितनी होती है,
वन अपॉन एक्स
जी।
लॉग वन की वैल्यू, लॉग वन बच्चों जीरो होता है, तो integration इसका जीरो आ गया। लॉग एक्स का होता है डिफ्रेंशिएशन वन बाई एक्स, ठीक है, हाँ जी सेम है ना बच्चे, ये ऊपर मल्टीप्लाई में ये डिवाइड में, प्रॉपर्टी लगाइए यहाँ पे, log m plus log n log m into n.
सर कट कैसे गया? वो कट कैसे गया?
लेकिन एक खास बात थी उस बच्चे के अंदर, पहले उसने, उसके पास साइंस थी, फिर उसके पास कॉमर्स आई, फिर उसके पास आर्ट्स आई, ठीक है, फिर वो बच्चा बाहर चला गया,
फिर
ठीक है।
आज वो विदेश में है, बस नाम मत लेना उसका,
मैं समझ गया।
गैंगस्टर है।
ना ना, दोस्त है अपना जिगरी।
पढ़ाई जो है एक रास्ता दिखाती है, ठीक है, सही रास्ता। भले ही आपने पढ़ाई कैसी भी की हो, अगर अच्छी की है तो कहना ही क्या, वो तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। लेकिन आप पढ़ाई क्या है, पढ़ाई एक ऐसा ऐसी पाइप है एक तरीके से, जिससे अगर होके गुजर के निकलेगा ना तो तू सही रास्ते पे जाएगा, ये गारंटी है।
भटक जाता।
समझ गए बात को? और इसकी रिवीजन स्टार्ट कर दो तुम।